नमस्कार प्यारे दोस्तों, रोजाना की तरह वीडियो शुरू करने से पहले, आज की नई सीख अन्नदानम महादानम विद्यादानमता, परम अन्नेन अक्षणिका अत्रिप्तिया, यावज जीवंच विद्या, अर्थात भोजन देना एक महान उपहार है, लेकिन शिक्षा के अच्छे परिणाम जीवन भर के लिए होते हैं, नमो यूनिवर्स दोस्तों, निकोला टेसला ने वास्तव में 3-6 और 9 नमबरों को बहुत महतुपूर्ण माना था, लेकिन उनके अनुसार ये नमबर ब्रहमांड की रहस्यमय शक्ति को संदर्भित करते हैं, टेसला का कहना था कि 3-6 और 9 नमबरों में छिपी गहराई के रहस्य को समझने के लिए ब्रहमांड की संपूर्ण ग्यान की आवश्यक्ता होती है, वे कहते थे कि अगर आप 3-6 और 9 के महत्व को समझ जाते हैं, तो आप ब्रहमांड की सभी गहराईयों की कुंजी को जानते हैं. यह कथन निकोला टेसला के एक बहुत ही प्रसिद्ध उद्रण में से एक है. निकोला टेसला इस धर्ती पर पैदा होने वाले टॉप के जीनियस लोगों में से एक ऐसा नाम जिनके साथ ना जाने कितने अंगिनत रहस्य जुड़े हैं, जिन्हें सुलजाने में आज भ पिछले बीस सालों में की गई रिसर्च से जो रिजल्ट सामने आए हैं, वो बहुत ही हैरान करने वाले हैं. इलेक्रिसिटी, इलेक्रिक मोर्टर, एक्सिडेंट, टेकनॉलजी, रेडियो, रिमोट कंट्रोल, टेकनॉलोजी, जैसे कामियाब, आविश्कारों के जन्मदाता, तीं सौ से ज्यादा पेटेंट और अनलिमििटेड, फ्री वायरलेस इलेक्रिसिटी, जैसे अंगिनत मिस् इस से मैं आविशकारक निकोला आखिर इन 3-6 और 9 नमबर के अपने थियोरी से दुनिया को क्या समझाना चाहते थे आखिर 3-6 और 9 नमबर को लेकर उन्होंने इतना बड़ा दवा क्यों किया कि यदि आप इन नमबर्स के रहस्य को सुलजा पाए तो समझो अपने इस यूनिवर्स की चावी को खोज लिया है ऐसा क्या खास था इन नमबर्स में कि 8 भाशाओं का ज्यान रखने वाला एक जीनियस वैग्यानिक इन नमबर्स को रिलिजिसली अपनी लाइफ की हर चीज में किसी ना किसी तरह शामिल कर लेता था किसी बिल्डिंग में एंटर होने से पहले उस बिल्डिंग के तीन चक्कर लगाना खाने से पहले हर बार अपनी प्लेट को 18 नैपकिन से साफ करना किसी भी होटल के केवल उसी रूम में रुकना जिसका नमबर 36 और 9 से डिवाइड हो सकती ऐसे ही कुछ आदतें उनकी डेली लाइफ का हिस्सा थी और जिसके कारण लोगों ने पागल और संकी भी कहते थे चलिए, खोजते हैं 36 और 9 से जुड़े ब्रहमांड के उस गहरे रहस्य को जिसकी तरफ निकोला ने इशारा किया था दोस्तों विज्ञान आज ये मानता है कि यूनिवर्स की हर चीज के निर्मान में मठ का इस्तिमाल बहुत ही खुबसूर्ती से किया गया है दूसरे शब्दों में मठ को इनसान ने नहीं बनाया है क्योंकि मैं तो इस यूनिवर्स में पहले से ही मौजूद था इनसान ने तो बस मठ को केवल खोजा है जी हाँ गनित वह भाशा है जिसका इस्तिमाल सृष्टी के निर्मान में हर चीज में किया गया है और सेक्रेट पैटर्न इस ब्रह्मान की हर चीज में मौजूद वह इंट्रेस्टिंग पैटर्न है जिसे D-Blueprint of God भी कहा जाता है ये है एक सेल इस धर्ती पर मौजूद हर जीव हर प्राणी के जन्म की शुरुवात इसी एक सेल से होती है फिर ये एक साल डबल होकर दो सेल में कनवर्ट होता है दो साल चार में, चार साल, आठ में, आठ साल, सोलह में और सोलह साल, बटीस में और ये प्रक्रिया ऐसे ही निरंतर चलती रहती है और अगर हम इस प्रक्रिया को मैथमेटिक्स करें तो हमें यह सीक्वेंस मिलती है अब इस सीक्वेंस के हर मल्टी डिजिटल नंबर को वन डिजिटल में बदलने के लिए हम Digital Root Method का इस्तेमाल करेंगे और ऐसा करने पर यह सीक्वेंस सामने आती है 1, 2, 4, 8, 7, 5 1, 2, 4, 8, 7, ETC अनंत तक यही सीक्वेंस मिलती रहती है और इस प्रक्रिया को यदि उल्टा आ जाए यानि कि एक कहा फिर Half और फिर Digital Root Method से 1 Digital में बदलने पर जो सीक्वेंस मिलती है वो भी से है 1, 2, 4, 8, 7, 5 1, 2, 4, 8, 7 लेकिन आश्चर्य स्रिष्टी के इतने बड़े प्रक्रिया में 3, 6 और 9 गायब है रिसर्च से ये बस सामने आती है कि इस पैटर्न में आने वाले 1, 2, 4, 8, 7 और 5 नमबर 3rd Dimension को रिप्रेजन करते हैं यानि कि यही नमबर एक दूसरे से इंटरनेट होकर 3rd Dimension वाली दुनिया की रचना करते हैं और इन नमबर्स के बीच में दौडती ये लाइट दर्शाती है कि एनरजी कभी भी खत्म नहीं होती बलकि एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में केवल कनवर्ट होती रहती है जैसा कि श्री कृष्ण ने हजारों साल पहले गीता में भी कहा था कि आत्मा यानि एनरजी कभी मरती नहीं है वह अमर है इस पैटर्न में Dimension वाली दुनिया को रिप्रेजेंट करते हैं तो Results और भी हैरान कर देते हैं 3 और 6 नंबर को डबल या हाफ करते रहने मिलता है लेकिन नंबर 9 यहां भी गायब है 9 को डबल या हाफ करते रहने से मिलने वाले नतीजे और भी चौका देते हैं क्योंकि End Result हर बार नहीं मिलता है हम सभी जानते हैं कि एक सर्कल 360 डिग्री का होता है और जब सर्कल को बाइसेक्स यानि विभाजित करना स्टार्ट करते हैं तो एंगल का एंड रिजल्ट अनंत तक करने पर भी हर बार 9 ही आता है धरती चंद और सूर्य के डायमीटर का डिजिटल रूट 9 स्पीड ऑफ लाइट का डिजिटल रूट 9 एक दिन में 8 6 4 00 सेकंड एक 4 4 00 मिनट और डिजिटल रूट निकलेंगे तो उनका डिजिटल रूट 9 मिलेगा 9 के टेबल में डिजिटल रूट 9 ही मिलेगा यानि की 9 नंबर इस यूनिवर्स की प्राइम पावर है इस इमेज में भी 9 नंबर सबसे टॉप में एक किंग की तरह विराजमान है 3 और 6 नंबर को कंट्रोल करता है और नंबर 3 और 6 बाकी के नंबर को कंट्रोल करते हैं जैसे नम्बर, 3 नम्बर 1, 2 और 4 को कंट्रोल करता है और नम्बर 6, 5, 7 और 8 को कंट्रोल करता है यानि कि सभी नम्बर 9 के निगरानी में इस ब्रम्हांड को बनाते हैं यह पैटर्न बताते हैं कि नम्बर 9 नेचर में एक एकसिस की तरह काम करता है यानि कि हर जगा यह एक में रोल भाता है नंबर नाइन मौझूद एनर्जी फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन का एक में सोर्स है और इस ब्रह्मान्ड में मौझूद हर चीज इसी की वजह से अस्तित्व में है इस ब्रह्मान्ड की सभी शक्तियां पैर में कम करती दिखाई देती हैं जैसे इस प्रिथवी क की मैगनेटिक फोर्स जिस पर नौर्थ और साउथ दो पोल ही होते हैं इस संसार में दो तरह की शक्तियां विद्यमान है अच्छी और बुरी लेकिन वास्तव में यह ब्रह्म है क्योंकि कोई भी शक्ति दो पैर में काम नहीं करती सभी कुछ तीन पैर में होता है जैसे मैगनेट केवल इन दो पोल की वजह से काम नहीं करता बलकि इसमें एक तीसरी पावर का भी रोल होता है जीहान मैगनेट का एक्सेस नंबर 9 को रिप्रेजेंट करता है जो मैगनेट के दो पोल 3 और 6 को पावर देता है तभी यह दोनों पोल काम करते हैं अच्छी और बुर पूरे material world का निर्मान हुआ है चार्जेस में तीन तरह के ही होते हैं positive, negative और neutral समय भी तीन काल में exist करता है भूत भविश्य और वरतमान काल और जितना रोल यहां तीन काल है क्योंकि एटम के बारे में detail में जाएं तो इसमें तीन component नहीं होते बलकि six होते हैं, तीन particles और करते हैं और यह सब कुछ होता है number nine, उन particles में मौजूद तीन तरह के charges यानि की number three और six pair में काम करते हुए इस ब्रह्मान का निर्मान के control में और number nine की वजह से ही यह दोनों numbers में creation कर पाते हैं, सब कुछ है हर चीज में मौजूद होते हुए भी यह कहीं भी exit नहीं करता, यानि की यह number सब कुछ होते हुए भी शून्य के समान है जी हाँ, सुनने में थोड़ा अजीब, लेकिन सत्य तो चलिए, इस पहेली को थोड़ा और सुलजाते हैं अब कोई भी एक number लीजिए, जिसमें number 9 हो या 0 number मौजूद हो, अब इसका digital root निकलता है अब हम number 9 के जगह 0 लिखकर इसका digital root निकलते हैं, तब वही result मिलेगा और यह हर उसे number के साथ होगा, जिसमें number 9 या 0 मौजूद है ये तो आप जानते होंगे कि 0 को किसी भी number से multiply करने पर result 0 ही आता है, उसी तरह 9 को किसी भी number से multiply करने पर भी उसका digital root नहीं आता है, यानि कि number 9, सब में है भी और नहीं भी, यानि कि number 9 स्रिष्टी के बनने से पहले भी मौजूद था और बाद में भी मौजूद है इस ब्रहमांड में दो तरह की एनरजी होती है, एक male energy और दूसरी female energy और इन दोनों energy को हम triangle से represent करते हैं, जिसमें male energy वाला triangle उपर की तरफ करता है और female energy वाला triangle नीचे की ओर point करता है हिंदु धर्म में ब्रहमा, विश्णू और महेश तीन मुख्य देवताओं को हम male energy वाले triangle से represent करते हैं और दूसरी तरफ सरस्वती, लक्ष्मी और पार्वती तीन मुख्य देवियों को हम female energy वाले ट्राइंगल से रिप्रेजेंट करते हैं और इनी छह देवी देवताओं को मुख्य रूप से पूरी स्रिष्टी का रचाईता माना जाता है। और जिसकी वाइब्रेशनल फ्रिक्वेंसी शोर 3,2 हर्ज होती है और जिसका टोटल नंबर होते हैं जिसमें नंबर 9 सबसे आखिर नहीं आता है। 3,6 और 9 का रहस्य की तरफ निकोला टेसला ने नंबर सब कुछ होते हुए भी शून्य के। समान है जी हाँ सुनने में थोड़ा अजीब है लेकिन सत्य तो चलिए इस पहली को थोड़ा और सुझाते हैं। अब कोई भी एक नंबर लीजिए जिसमें नंबर 9 हो या 0 नंबर मौजूद हो अब इसका डिजिटल रूट निकलते हैं। अब हम नंबर 9 के जगह 0 लिखकर इसका डिजिटल रूट निकलते हैं। तब वही रिजल्ट मिलेगा और ये हर उसे नंबर के साथ होगा जिसमें नंबर 9 या 0 मौजूद है। ये तो आप जानते होंगे की 0 को किसी भी नंबर से मल्टिप्लाई करने पर रिजल्ट 0 ही आता है। उसी तरह 9 को किसी भी नंबर से मल्टिप्लाई करने पर भी उसका डिजिटल रूट नहीं आता है यानि की नंबर 9 सब में है भी और नहीं भी यानि की नंबर 9। स्रिष्टी के बनने से पहले भी मौजूद था और बाद में भी मौजूद है इस ब्रहमांड में दो तरह की एनरजी होती है एक मेल एनरजी और दूसरी फीमेल एनरजी और इन दोनों एनरजी को हम ट्राइंगल से रिप्रेजेंट करते हैं जिसमें male energy वाला triangle ऊपर की तरफ करता है और female energy वाला triangle नीचे की ओर point करता है। Hindu धर्म में Brahma, Vishnu और Mahesh तीन मुख्य देवताओं को हम male energy वाले triangle से represent करते हैं और दूसरी Federation की practice में हुए three six और nine number की power का इस्तेमाल हमेशा किया करते थे। लेकिन कैसे यह सीक्रेट रिवील करने से कुछ दिन पहले ही 7 जनवरी 1943 में उनकी मृत्यू हो गई और उनके मृत्यू के तुरंथ बाद उनके सीक्रेट डाक्यूमेंट्स को उस गवर्नमेंट की एलियन प्रॉपर्टी ने अपने कबजे में ले लिया और फिर Freedom of Information Act के तहत केवल वही डाक्यूमेंट्स पबलिक किये गए जिन्हें उस गवर्नमेंट करना चाहते थे लेकिन निकोला टेसला ने कई महत्वपूर्ण खोजें और अविश्कार किये जो आधुनिक विज्ञान और प्रॉध्योगिकी में महत्वपूर्ण योगदान के रूप में आज भी माने जाते हैं उनके कुछ प्रमुख खोज और अविश्कारों में शामिल हैं विद्युत अवकश प्रणाली, एसी टेसला ने विद्युत अवकश प्रणाली का निर्मान किया, जो आज भी हमारे उप्योग में है उन्होंने विद्युत संचार के क्षेत्र में विशेश योगदान किया टेसला ने टेसला कॉयल नामक उपकरण का अविशकार किया, जो विद्युत उर्जा को उर्जावान रूप में परिनत करने के लिए प्रयोग होता है, रेडियो टेसला का योगदान रेडियो के विकास में भी महत्वपूर्ण है, वे बेल में निकोला टेसला ने रेडियो उपकरण का अविशकार किया, जो आज हमारे संचार सिस्टम का मुख्य अंग है, टेसला टर्बाइन टेसला ने टेसला टर्बाइन नामक उपकरण का अविशकार किया, जो उर्जा उत्पन्न करने के लिए प्रयोग होता है, वायुमंडलीय उर टेसला ने वायूमंडली ये उर्जा के तंत्र का अध्ययन किया और इसके संबंध में अन्य अध्भुत खोजें की। वायूमंडली ये विद्यूती करण। उन्होंने वायूमंडली ये विद्यूती करण के लिए विभिन प्रयोग और अनुसंधान किये। और उन डाकुमेंट्स में 3-6 और 9-स सम्बंधित सभी डाकुमेंट्स उस गवर्नमेंट को मिले ही नहीं, सच्चाई क्या थी? यह कोई भी नहीं जानता, लिकिन 3-6 और 9-स सम्बंधित निकोला टेसला का वो सीक्रेट निकोला टेसला के साथ ही दफन हो गया, जिसकी खोज आ अच्छी लगी हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे चैनल पर रोजाना मिलती है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और किसी अद्बुत जानकारी के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत झाल